तो अब हम लोग समझते हैं HTML का Basic Structure कैसा होता है। पहले मैं ये जो मैंने लिखा था आपको डमी दिखाया था वो हटा देता हूँ और यहाँ पे अब हम लोग करते हैं। तो सबसे पहला जो चीज़ होता है वो है हमारा डॉक टाइप। मतलब हम बता रहे होते हैं कि ये हमारा किस टाइप का फाइल है, ये जो डॉक्यूमेंट है वो किस टाइप का है, ठीक है। और इसके बारे में और भी चीज़ें हैं जो मैं आपको आगे डिटेल में बताऊंगा, क्योंकि ये एक छोटा एक लाइन की चीज़ है, बट ये अक्सर इंटरव्यू में पूछा जाता है और ये इंपॉर्टेंट भी है। क्यों इंपॉर्टेंट है ये सब मैं आपको बाद में बताता हूँ। फिलहाल आप इतना समझो कि डॉक टाइप से क्या होता है कि आप बता रहे होते हो ब्राउजर को कि ये किस टाइप का डॉक्यूमेंट है, तो उसको कैसे डिक्लेयर करते हैं, उसके लिए आपको ये प्रेस करना पड़ता है और फिर आपको लिखना पड़ता है कैप्स में डॉक टाइप, ठीक है। फिर स्मॉल में लिखना होता है HTML और ब्रैकेट क्लोज। तो यहाँ पे आप देखोगे कि हमने क्या किया, एक डॉक टाइप डिफाइन कर दिया कि ये जो डॉक्यूमेंट नीचे है वो HTML के जैसा HTML है, ठीक है, हमने ये बताया। अब दूसरा जो हमारे पास सेंटर आता है वो कि आपका HTML है। अब आप क्या करोगे कि HTML को ओपन करोगे पहले और एक क्लोज करोगे। तो हमारे पास दो टैग होता है। कोई भी चीज जो HTML में जो ऐसे इस ब्रैकेट से स्टार्ट होगा उसे हम लोग टैग बोलते हैं, ठीक है। तो हमारे पास एक होता है HTML tag. तो HTML tag लिखना है तो हम लोग इस तरीके से लिखेंगे और उसको क्लोज भी कर देंगे। तो इसके बीच में जो भी आएगा वो हमारा HTML होगा, ठीक है। तो HTML को डिक्लेयर करने के लिए हम लोगों के पास होता है HTML tag. तो आप फिलहाल आप इतना जानो कि ये तीन चीजें तो कंपलसरी है। सबसे पहले आपको डॉक्यूमेंट टाइप बताना है, उसके बाद HTML tag open करना है, ठीक है। अब उसके अंदर जो एक सबसे मेन पार्ट होता है वो है बॉडी। तो बॉडी का भी एक टैग होता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि कोई भी टैग ओपन करना है तो ब्रैकेट ओपन करना है, उसमें लिख देना है बॉडी और फिर क्लोज कर देना है। तो और एक क्लोज भी टैग होता है। अब इसमें समझने वाली बात यह है कि कोई भी टैग जो आप ओपन कर रहे हो उसमें आप सिर्फ स्टार्ट और एंड करोगे और बीच में उस टैग का नाम लिखते हो, बट जब उस टैग को बंद कर रहे होते हो तो आपको बैक स्लैश भी लगाना होता है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने बैक स्लैश लगाया है, बॉडी में आप देख सकते हो कि मैंने बैक स्लैश लगाया है। तो अब बॉडी के जैसा ही हमारे पास एक और Basic Structure में एक और टैग होता है जिसको बोलते हैं हेड, ठीक है। तो वो बॉडी के ऊपर होता है, तो उसे भी हम लोग लिखते हैं। तो मैंने क्या बताया आपको, कोई भी टैग स्टार्ट करना है तो आपको लिखना है, पहले ब्रैकेट स्टार्ट करना है और वहां पे देना है उसका नाम और फिर बंद कर देना है। और उसके बाद फिर से जब वो टैग बंद करोगे आप तो बैक स्लैश के साथ फिर से सेम चीज लिखना है। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा है Basic Structure ओवरऑल। अब हम लोग एक एक करके समझना स्टार्ट करते हैं। तो जैसे मैंने आपको डॉक टाइप बता दिया कि ये बताने के लिए होता है ब्राउजर या सॉफ्टवेयर किसी को भी कि ये किस टाइप का डॉक्यूमेंट है, तो हमने यहाँ पे बता दिया कि HTML है। फिर हमने HTML tag start किया, HTML को क्लोज किया। क्लोज करने के लिए हर एक टैग में हमें क्या करना होगा, बैक स्लैश लगाना पड़ेगा। फिर हमारे पास आता है दो टैग, एक है हेड और एक है बॉडी। अब ये दोनों क्या है, क्या डिफरेंस है इन दोनों में, मैं आपको पहले ये बताता हूँ। तो बॉडी क्या होता है कि बॉडी के अंदर आप कोई भी जो भी आप लिखोगे वो विजिबल पार्ट होगा। मतलब यहाँ पे आप जो भी लिखोगे, जैसे this is visible part, ठीक है, तो जो आपने यहाँ पे लिखा है वो आप देखोगे कि यहाँ पे जब मैं इसको रिफ्रेश करूंगा तो आप देखोगे यहाँ पे आ गया। तो अब आता है बात हेड टैग का। हेड टैग क्या होता है कि यहाँ पे आप कुछ भी प्रिंट नहीं करा रहे होते हो, बेसिकली आप इंस्ट्रक्शन दे रहे होते हो। मतलब यहाँ ये बेसिकली मेटा डेटा होता है। यहाँ पे मेटा डेटा का मतलब क्या होता है कि डेटा अबाउट डेटा को बोलते हैं मेटा डेटा। ये एक टेक्निकल टर्म है मेटा डेटा, ठीक है। इसका मतलब होता है कि डेटा के बारे में डेटा, ठीक है, मतलब जो आपने बॉडी में डेटा लिखा है उसके बारे में डेटा हो यहाँ पे। तो बेसिकली अगर आप इस टेक्निकल टर्म में अगर ना जाओ कि इसमें मेटा डेटा होता है, तो आप इसको बस ये बोल सकते हो कि ये ब्राउजर के लिए होता है। यहाँ पे ये विजुअल पार्ट के लिए होता है, जो कि एक तरह से हो गया यहाँ पे यूजर के लिए, जो भी आप यूजर को दिखाना चाहते हो आप यहाँ पे करो। यहाँ पे आप वो वाला पार्ट लिखते हो जो ब्राउजर के लिए होता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप जो यहाँ पे लिखोगे यूजर को फर्क नहीं पड़ेगा, नहीं पड़ेगा, बट पहले उसको ब्राउजर अपने हिसाब से पढ़ेगा, समझेगा, फिर इफेक्ट लाएगा। तो जो भी चीजें ऐसी होंगी वो यहाँ पे होगा, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि एग्जाम्पल देख लेते हैं कि ऐसा क्या है जो ब्राउजर पढ़ेगा और ऐसा क्या है जो डायरेक्ट यूजर पढ़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ कि बॉडी में क्या हो सकता है। एक पैराग्राफ हो सकता है जिसको आप जो भी लिखोगे this is a paragraph, तो वो बिल्कुल एक यूजर को ये दिखेगा ही दिखेगा, ठीक है, यहाँ पे जहाँ विजिबल पार्ट है। बट यहाँ पे अगर मैं ऐसा क्या लिखूंगा कि कहाँ दिखेगा, ब्राउजर कैसे समझता है, तो इसमें कुछ चीजें होती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल पहला होता है स्टाइल, आप जो भी स्टाइल लिखोगे या अटैच करोगे वो सब यहाँ पे करोगे। दूसरा होता है स्क्रिप्ट, अगर किसी भी तरीके का आप इंटरेक्शन आप अपने इसमें बनाना चाहते हो अपने डॉक्यूमेंट में, तो आप जो स्क्रिप्ट लिखोगे उसमें लिखोगे। और एक छोटा सा एग्जाम्पल है वो मैं आपको अभी बनाकर दिखा देता हूँ। एक और टैग होता है जिसको बोलते हैं टाइटल टैग, ठीक है, टाइटल टैग। तो टाइटल टैग हमने ओपन करेंगे हम लोग और यहाँ पे क्लोज करेंगे। टाइटल टैग क्लोज हो गया। अब इसके बीच में हम लोग क्या करते हैं कि कुछ लिख देते हैं, this is a HTML page, मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब आप देखो जो इस टाइटल टैग में लिखा उसमें क्या होगा। अभी आप यहाँ पे देखो, अभी यह क्या दिखा रहा है, हमारा पाथ दिखा रहा है यहाँ पे। और जब मैं अब रिफ्रेश करूंगा तो यहाँ पे आ गया this is a HTML page और यहाँ पे आ गया this is paragraph. अब आप इससे समझ सकते हो कि यहाँ पे जो हमने लिखा वो क्या है, यूजर के लिए नहीं है। यूजर के लिए बेसिकली आप देखोगे कि यहाँ से लेके यहाँ तक जो भी है, ये जो व्हाइट स्पेस है, ये यूजर के दिखाने के लिए चीजें, ठीक है। बाकी सारा ब्राउजर को समझने के लिए है, बेसिकली होता यूजर ही है, हर काम यूजर करेगा, बट उसको पहले ब्राउजर मैनिपुलेट करेगा कि कहाँ पे दिखाना है और क्या करना है। तो आप बेसिक में आप इतना समझते हो जो भी आप बॉडी टैग में लिखते हो वो यहाँ से स्टार्ट होके यहाँ पे खत्म हो जाता है, ठीक है। और जो भी आप हेड टैग में लिखते हो वो और कहीं इम्पैक्ट डालता है, और हो सकता है अगर वो बॉडी टैग में ही इम्पैक्ट डाल रहा हो, अगर आपने स्टाइल किया है तो वो यही इम्पैक्ट डालेगा, बट उसको पहले ब्राउजर रन करेगा और वो एज it is नहीं दिखेगा। जो भी आप लिखोगे उसको ब्राउजर एनालाइज करके कुछ काम करेगा, ठीक है। तो इसमें एक और टैग होता है, फॉर एग्जांपल एक डिस्क्रिप्शन टैग होता है, ठीक है। तो जब आप कोई भी सर्च इंजन पे अगर आप कुछ सर्च करते हो तो वहां पे जो डिस्क्रिप्शन दिख रहा होता है वो उसी से आ रहा होता है। अगर मैं यहाँ पे HTML search करता हूँ तो जो ये यहाँ पे दिख रहा है ये वहीं से आ रहा होता है। हमारे पास डिस्क्रिप्शन होता है, ये हमारा टाइटल होता है। तो आप देख सकते हो कि टाइटल जो हमने यहाँ पे लिखने वाले हैं इस हेड टैग में, उसको किस तरीके से सर्च इंजन यूज करता है, ठीक है। आप बस इतना समझो कि ये जो पार्ट है हेड वाला वो ब्राउजर के लिए होता है कि ब्राउजर इसको पढ़े और मैनिपुलेट करे, समझे कि कहाँ क्या करना है, इम्पैक्ट डालना है। और जो बॉडी होता है वो स्ट्रेट फॉरवर्ड बॉडी के लिए होता है, जिसका मतलब होगा, बॉडी का मतलब कि यहाँ से स्टार्ट होकर यहाँ तक जो भी है, जो कंटेंट दिख रहा है वो डायरेक्ट बॉडी में है। तो यहाँ पे आप पैराग्राफ लिख सकते हो, लिंक डाल सकते हो, इमेजेस लगा सकते हो। तो ये हो गया हमारा HTML का Basic Structure. तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको चैनल को दोबारा ढूंढना ना पड़े और जब भी मैं कोई ऐसा कंटेंट बनाऊं तो वो आप तक पहुंच सके।